जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। दोस्तों आज का हमारा वीडियो बिहार पुलिस कांस्टेबल के लिए स्पेशल होने वाला है। अगर आप इस बार 29 तारीख को एग्जाम देने वाले हैं तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें और अपना स्कोर नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं। ठीक है, तो चलिए आज का अपना पहला प्रश्न शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना की गई थी। तो आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं। अगर आपने ऑप्शन नंबर बी को टिक किया तो बिल्कुल सही है। भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना शिव समुद्रम में की गई थी। ठीक है, अगला प्रश्न है, इंद्रावती जल विद्युत परियोजना किस राज्य में प्रमुख बहुउद्देशीय परियोजना है? चार ऑप्शन दिए हुए हैं आपके स्क्रीन पे, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ओडिशा में इंद्रावती जल विद्युत परियोजना प्रमुख बहुउद्देशीय परियोजना मानी जाती है। अगला प्रश्न है, बगलिहार जल विद्युत परियोजना का क्रियान्वयन पर किस देश को आपत्ति है? तो आपके जो चार ऑप्शन दिए हुए हैं, अगर आपने इसमें से डी ऑप्शन चूज किया है यानी कि पाकिस्तान को, तो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। पाकिस्तान को बगलिहार जल विद्युत परियोजना के क्रियान्वयन पर आपत्ति है। ठीक है, अगला प्रश्न है, ताला जल विद्युत परियोजना किस देश के साथ भारत की संयुक्त परियोजना है? आपके ऑप्शन दिए हुए हैं, तो अगर आपने भूटान को ट्रिक किया है तो आपका आंसर बिल्कुल राइट हो जाएगा। भूटान जो है वो ताला जल विद्युत परियोजना के साथ भारत के साथ संयुक्त परियोजना निर्माण कर रही है। ठीक है, अगला प्रश्न है, पवन ऊर्जा के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? ऑप्शन आपके स्क्रीन पे दिए हुए हैं, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, छठा। पवन ऊर्जा के उत्पादन में भारत का छठा स्थान है। ठीक है, अगला प्रश्न है, पवन ऊर्जा उत्पादन के क्षेत्र में विश्व का अग्रणीय देश कौन सा है? चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे दिए हुए हैं, जर्मनी, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, चीन, स्पेन। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पवन ऊर्जा के उत्पादन के क्षेत्र में चीन जो है सबसे अग्रणीय देश है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत ऊर्जा का व्यावसायिक स्रोत नहीं है? ऑप्शन आपके स्क्रीन पे दिए हुए हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बायोगैस जो है वो ऊर्जा का व्यावसायिक स्रोत नहीं है। अगला प्रश्न है, भारत में किस प्रकार के विद्युत का सर्वाधिक उत्पादन होता है? तो आपके चार ऑप्शन स्क्रीन पे दिए हुए हैं, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ताप विद्युत का सर्वाधिक उत्पादन भारत में होता है। अगला प्रश्न है, परमाणु शक्ति संपन्न राष्ट्रों में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे दिए हुए हैं, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, छठा स्थान है। परमाणु शक्ति संपन्न राष्ट्रों में से भारत का छठा स्थान है। ठीक है, ये जितने भी क्वेश्चन आपको कराए जाए हैं ये lucent gk का जो मेन बुक होता है उसे कराए जा रहे हैं, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक जरूर देखें।
अगला प्रश्न है, भारत में परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम का प्रारंभ कब से माना जाता है, यानी कि कब से उद्भवन हुआ था? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1948 ईस्वी से भारत में परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम का शुभारंभ माना जाता है। अगला प्रश्न है, परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन किस वर्ष हुआ था? तो संभवतः है कि जब 1948 में कार्यक्रम का प्रारंभ हुआ था उसी साल होगा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 1948 में परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन हुआ था। अगला प्रश्न है, परमाणु ऊर्जा प्रतिष्ठान वर्तमान में जो है भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र है, उसका गठन कब हुआ था? चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे दिए हुए हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, कैगा परमाणु विद्युत संयंत्र कहाँ अवस्थित है? कैगा परमाणु विद्युत संयंत्र कहाँ अवस्थित है? चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे दिए हुए हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कर्नाटका में स्थित है। अगला प्रश्न है, रावत भाटा परमाणु विद्युत संयंत्र कहाँ अवस्थित है? चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे दिए हुए हैं, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, राजस्थान में रावत भाटा परमाणु संयंत्र अवस्थित है। अगला प्रश्न है, कलपक्कम परमाणु उपक्रम कहाँ स्थित है? कलपक्कम परमाणु उपक्रम कहाँ स्थित है? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तमिलनाडु में स्थित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश की अपनी सभी नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र को बंद करने की योजना बनाई जा रही है? आप इसका राइट आंसर नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जर्मनी जो है अपने सभी जो नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र है उसकी बंद करने की योजना बना रही है। ठीक है, अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा गैस आधारित गैस आधारित विद्युत संयंत्र की स्थापना भारत के किस राज्य में होने जा रही है? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उत्तर प्रदेश में होने जा रही है। ठीक है, अगला प्रश्न है, कैथलगुड़ी गैस विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे दिए हुए हैं, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, असम में। कैथलगुड़ी गैस विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो असम राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न है, वाणिज्यिक स्तर पर प्रथम ऊर्जा योजना स्थापित की जा रही है। वाणिज्यिक स्तर पर प्रथम सौर ऊर्जा परियोजना किस राज्य में स्थापित की जा रही है? तो की जा रही है जैसलमेर में। राजस्थान के जैसलमेर जिले में वाणिज्यिक स्तर पर प्रथम सौर ऊर्जा परियोजना स्थापित की जा रही है। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा खनिज तेल उत्पादक देश है। चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे दिए हुए। खनिज जो खोद कर निकाला जाता है उस स्तर पे कौन सा सबसे बड़ा देश है? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा option number A, Saudi Arab जो है विश्व का सबसे बड़ा खनिज उत्पादक तेल का प्रोडक्शन करता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत में कुल तेल खपत का लगभग कितना हिस्सा आयात के द्वारा पूरा किया जाता है? भारत में जो खपत होते हैं तेल, उसमें से कितना हिस्सा जो है आयात यानी कि खरीदा जाता है? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दो तिहाई जो हिस्सा है वो खरीद कर पूरा किया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, पेट्रोलियम पदार्थ की बिक्री के लिए पेडोकार्ट की कंपनी द्वारा जारी किए गए हैं।